इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ofron 50 Oral Suspension is an antibiotic medicine. इसे आमतौर पर बच्चों में आंख, कान, नाक, गले, फेफड़े, त्वचा, पेट और मूत्रमार्ग सहित बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण की विस्तृत श्रेणी के इलाज के लिए दिया जाता है। Ofron 50 Oral Suspension is also a part of the multidrug resistant tuberculosis, यानी कि MDR-TB treatment regimen. Give Ofron 50 Oral Suspension to your child orally, preferably at a fixed time, either before or after meals. अगर आपके बच्चे पेट में परेशानी हो जाती है तो इसे भोजन देना पसंद करें। खुराक और इलाज की अवधि आपके बच्चे के इन्फेक्शन का प्रकार और उसकी गंभीरता, बच्चे की उम्र और शरीर के वजन पर निर्भर करेगी, इसलिए डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक, समय और तरीके के अनुसार ही दवा दें। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो उसी खुराक को दोहराएं, लेकिन अगली खुराक का समय होने पर दोहरी खुराक न दें। कुछ मामलों में इस दवा के सेवन के बाद मामूली और अस्थायी दुष्प्रभावों का अनुभव हो सकता है। इनमें शामिल हैं मिचली आना, उल्टी, पेट में ऐंठन, डायरिया यानी कि दस्त, दाने और सिर दर्द। आमतौर पर जब आपके बच्चे का शरीर दवा के लिए अनुकूल हो जाता है तो ये प्रभाव कम हो जाते हैं। हालांकि लंबा या कष्टदायक समस्या होने पर बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्श करें। अपने बच्चे के डॉक्टर को अपने बच्चे का पूरा मेडिकल इतिहास बताएं, जिसमें पहले हुई एलर्जी का मामला, हृदय संबंधी समस्या, लिवर की खराबी और किडनी की खराबी आदि शामिल हैं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।